धन्बार जिले के भाड़ी उपी छीद्र बीसी सेल नागदा कोलवरी हाथ से की सत्रवी बर्जी के मौके पर सर्धान जली सभाका आयो जन क्या गया सहीद मस्दूरों को सहीद अस्थाल पर बीसी सेल सीम्डी सिम्रंदत्ता कॉंग्रिस प्रदेश कारेकारी अध्यक्ष जली शर्मा तो मार्सस नीता हल्दरमंडर मस्दूर यूनियन जन प्रतिनीधी सहीद मस्दूर परिजनों ने नम आखों से सहरताम जली दी 6 सितंबर 2006 को नागदा खांद दुर घटना में 50 रमिक सहीद हो गये थे घटना साम लगभग 7.5 पचे घटी थुआ था नागदा खादान के 17 नमबर 9 में मिथेन गयस ये विस्पोटक होने के कारण खादान में आग लग गए थी जिसमें 50 रमिक जिन्दा जल गये थे घटना करम के बाद 20 सिल प्रबंधर ने खादान को बंद कर दिया था हाला कि घटना के जाच आज तक नहीं हुई दोसी अधिकारियों पर कोई कारवाई नहीं हुई वहीं सहीद मजदूर परिज़नों ने कहा कि खान हाथसी में 50 मजदूर की मौत हो गई थी 20 सिल नियोचन जरूरती है लेकिन आज भी अपनों की जाने का दर्द है इस घटनां के लापरवाब 20 सिल अधिकारियों पर कोई कारवाई नहीं हुई है जाच होनी चाहिए जो दोसी है उन सभी पर कारवाई होनी चाहिए हम बोलें कि कोची सब तो दिकते में रहता है तो तो देखने वाला देखना चाहिए वो सब आदमी तो और हो है ना जिसको तो दिकत हुआ है उतना नहीं ने खर पाएगा बात तो यह है ना इसके लिए तो बहुत आदमी है जै भाई तो बहुत तरह का गटना हो गया है इस इसके उपर बीत रहा है वो जान रहा है दूसरा कोची जानेगा कुछ नहीं होने ही चाहिए इसमें गलती किया है हम लोग यहीं लग रहा है एक नया नौक्री होने से अच्छा यह नहीं परिवार चल रहा है एक जेन सब का यह हो गया है इसको सब को कर्षट भुगडना पड़ रहा है उसका बाल बच्चा कैसा यह कर रही अगर कोई लेडिस अपना पती के चलती नौक्री कर रही है तो बहुत कश्ट से ही अपना बाल बच्चे को पोस रही है अगर उसका पती जिन्दा होता तो यह दिन उसको देखना नहीं पड़ता लेडिस को जैन्स को जगह नहीं आना पड़ता एक दम बिल्कुल होनी चाहिए और जो गलती की है उसको सजा भी मिलनी चाहिए सुविधा क्या मिली है सुविधा जहां तक कुछ नहीं मिली है एक नोकरी मिली है लेकिन बड़ता निकल रही है घर से कितना दिन अपना बाल बच्चे को यह करके पोसेगी